Good morning class fourth. Subject है आपका Mathematics. यहाँ पे लास्ट वीडियोस में आपको कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिए थे, वो हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपने जो आपका चैप्टर है मेजरमेंट ऑफ टाइम, इसमें हमने एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन आपको दिया है इसमें कि कैसे हम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, जो पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पे, इसमें आपने करना था seven hours and fifty eight minute और ट्वेंटी नाइन सेकेंड को आपने ऐड करना है five hours and three minutes fifty six seconds में। तो सबसे पहले हम सेकंड वाले पोर्शन को क्या कर लेंगे, उसको ऐड कर देंगे। तो कितना है आपका यहाँ पे ट्वेंटी नाइन फिफ्टी सिक्स। जब इसको ऐड करेंगे तो देखिए कितना आपका नाइन प्लस सिक्स कितना हो गया आपका फिफ्टीन, ठीक है, वन यहाँ पे कैरी हो गया आपका। देन फाइव प्लस टू कितना है आपका seven, and seven plus one आपका कितना हो गया यहाँ पे एट। तो एटी फाइव यहाँ पर आपका क्या है, इन सेकंड को हमने जब ऐड किया तो कितना है आपका यहाँ पे एटी फाइव। अब एटी फाइव देखिए, एटी फाइव यहाँ पे आ गया, तो इसमें से हम क्या कर लेंगे, सिक्सटी सेकंड्स को हम क्या कर लेंगे, यहाँ से ले लेंगे। सिक्सटी मिनट हम यहाँ पे से क्या कर लेंगे, निकाल लेंगे, ठीक है। क्योंकि जब भी आपका सिक्सटी से अगर एडिशन में आपका सेकंड है, मिनट है, अगर वो सिक्सटी से ऊपर चला जाता है तो उसमें से हम क्या करेंगे, मिनट या आर हम क्या कर लेते हैं, निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे ये सेकंड है तो ये सिक्सटी अबव चला गया, सिक्सटी फाइव यहाँ पे हो गया। तो इसमें से हम सिक्सटी फाइव को क्या कर लेंगे, सिक्सटी इसमें से हम माइनस करेंगे, ठीक है। तो फाइव पे ज़ीरो गया फाइव, एट में से सिक्स आपका चला गया तो कितना हो गया यहाँ पे आपका टू। सिक्सटी आपको पता है कि एक मिनट सिक्सटी मिनट के बराबर होता है, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा यहाँ पे। और जो सिक्सटी है वो कहाँ आ जाएगा आपका मिनट में, यानी कि एक मिनट आपका जो सिक्सटी है वो यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अब मिनट को हम ऐड करेंगे तो यहाँ पे हम किसको ऐड करेंगे, सिक्सटी, ठीक है, plus fifty eight and then plus आपका थ्री, ये आपका मिनट है। एट प्लस थ्री कितना हो गया, एट नाइन टेन एंड आपका इलेवन, इलेवन का वन और वन यहाँ पे कैरी हो गया आपका। सिक्स प्लस सिक्स कितना हो गया आपका टेन, तो यहाँ पे कितना हो गया आपका वन ट्वेंटी मिनट। अब वन ट्वेंटी मिनट में से भी हम क्या करेंगे, आर को हम निकालेंगे। तो वन ट्वेंटी मिनट में से हम क्या करेंगे, आपको पता है कि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं आपके, सिक्सटी मिनट होते हैं, ठीक है। तो इसमें से हम क्या करेंगे, ये भी आपका क्या हो गया, सिक्सटी से ऊपर चला गया आपका मिनट। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितने घंटे बन रहे हैं आपके, सिक्सटी माइनस करते हैं पहले। यहाँ पे देखिए वन, ट्वेल्व में से सिक्स के आपका यहाँ पे कितना हो गया आपका सिक्स। तो अभी भी आपका क्या है यहाँ पे वन रिमाइंडर बच रहा है यहाँ पे। तो फिर दोबारा से हम सिक्सटी माइनस क्या करेंगे, सिक्सटी करेंगे, फिर आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा वन। तो यहाँ पे आपका वन मिनट आ गया। और ये जो दो आर है यानी कि दो घंटे, एक सिक्सटी ये है आपका और एक सिक्सटी आपका ये है, ठीक है। तो सिक्सटी से अब आप जैसे ही ऊपर जा रहा है तो आपने सिक्सटी से फिर दोबारा से क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो यहाँ पे दो घंटे निकल के आ गए, यहाँ पे आपका वन आ गया और दो घंटे आपका यहाँ पे ऐड हो गया। तो सेवन प्लस फाइव कितना हो गया आपका twelve, and twelve plus two कितना हो गया आपका थर्टीन एंड फोर्टीन तो कितना आ गया आपका फोर्टीन आवर. तो ये वाला क्वेश्चन भी आपने सेकंड क्वेश्चन भी इसी तरीके से करना है, ठीक है, और सब्ट्रैक्शन भी आपने ऐसे ही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप करेंगे यहाँ पे जो आपने रिवाइज करना है। पहला जो है आपका the length of a room is eight metre and breadth कितनी है इसकी सिक्स मीटर, ठीक है। What is the area of the room, यहाँ पे आपको लेंथ मिली है, ब्रेड्थ मिली है, तो आपने इसका क्या बताना है, एरिया आपने बताना है। दूसरा क्वेश्चन पे आपकी वर्ड प्रॉब्लम है, यहाँ पे आपने बताना है Devika wants to make a for a picture, ठीक है, which is sixty centimetre long and thirty five centimetre broad. अब देविका एक फ्रेम बनाना चाहती है, किसी पिक्चर का जो फ्रेम होता है इस तरीके से वो बनाना चाहती है, ठीक है, जो जिसकी लंबाई कितनी होनी चाहिए सिक्सटी सेंटीमीटर और चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, ब्रॉड कितना होना चाहिए थर्टी फाइव सेंटीमीटर। तो आपको उस फ्रेम का क्या निकालना है, पेरीमीटर आपने निकालना है। थर्ड है आपका fill the blank, the sum of all the angles of the triangle, यानी कि जो आपका ट्रायंगल है उसका सम कितना आपका यहाँ पर होता है, ठीक है। बी वाला जो आपका है, a triangle has a dash vertex and a sides, एक ट्रायंगल की कितनी वर्टेक्स हैं और कितनी आपकी साइड्स हैं। सी वाला है if all the sides of a triangle are equal it will be an a triangle. वो कौन सा आपका ट्रायंगल होता है जिसकी सारी साइड्स क्या होती हैं, बराबर होती है, तो आपने बताना है कि वो कौन सा आपका ट्रायंगल है। तो यहाँ पे हमने जो ट्रायंगल हमने पढ़ा था वो हमने क्लासिफिकेशन किया था साइड एंड आपका एंगल का। तो यहाँ पे आपका ट्रायंगल पूछ रहा है, लेकिन किस क्लासिफिकेशन के बेस में, साइड के बेस में, तो ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमने आज ऐड ये जो इसका फर्स्ट क्वेश्चन हमने किया है, सेकंड क्वेश्चन आप करके देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे सब्ट्रैक्शन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोबारा से एक बार इसको क्लियर करूँगी, ठीक है। आज आप इसको एक बार ट्राई करके देखेंगे, सेकंड वाला नहीं होगा तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दोबारा से इसको करवाऊंगी। एंड सब्ट्रैक्शन वाला भी आपने इसी तरीके से सब्ट्रैक्शन करना है। फोर्टी नाइन से फिफ्टी नाइन आपका माइनस नहीं होगा, तो यहाँ पे से आप क्या करेंगे, एक मिनट यहाँ पे क्या कर लेंगे आप ले लेंगे, तो सिक्सटी प्लस क्या हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन, तो जो भी एडिशन होगा वो क्या करेंगे आप यहाँ से इसको माइनस करेंगे। तो इसे आप ट्राई करके देखेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपका यहाँ पे एक सब्ट्रैक्शन का भी आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करा दूंगी, ठीक है। और इसका प्लस आप इसको करके आप देखेंगे और प्रैक्टिस अपनी करते रहेंगे अच्छे से। So thank you class.